और यह खबर जो आपको बता रहे हैं उतरप्रदेश के लड़तपुर से है जहाँ पर थानेदार की उगाही की चिठी वारल होने के बाद हरकंप मचा हुआ है और उधर एक पट्टा धारक राम मिनल दुबे ने भी थानेदार पर रिश्वत मांगने का गंभी रारूप लग लेकिन इवान दरी से काम करने वालों से इस दुरान रिश्वत मांगी जा रही है राम मिनल दुबे का कहना है कि उन्यों इसकी शिकायत तो सी-म से लेकर डी-म स्टक से कर दी लेकिन अभी तक किस से पूरे मामले में कोई कारवाई होती हुई नहीं दिखाई दे रही है हमारा पुचली पट्टा है बालू का पात साल के लिए तो दो हजार हमें इस से चला है हमारा यह हमसे पचास जार रुपए की डिमाइन करते हों पचास जार रुपए हमें दी यह तब हम गार चलने देंगे हमारा चप्सक्त साथ हजार सातματα मतली है हमारे हमें को पचास जार रुपए कहां सी यह आए देन हमारा MS 11 के लिए टेक्टर जाता है नो बहान पकड़ देखे पान पकड़ ली इति एक तरफ राम मिलन दुबी ने बानपुर्थान अद्यक्ष पर गंभीर आरोप लगाए हैं उधर ये चिठी वाइरल होने के बाद पूरे पुलस महक्वे में हलकंप मचा हुआ है एसी के साथ ही बानपुर्थान अद्यक्ष पर भी गंभीर सवाल उठ रहे हैं ये वसूली किस बिहाप पर खी जाती है कौन से अवैद धंदे हैं जो संचलित किये जा रहे हैं जिसके आधार पर ये अवैद वसूली की जाती है और आखिर इसका हिस्सा किस के पास पहुंसता है ये चिठी वारल होने के बाद और राम मिलंदुवे के आरोपों के बाद अब सवाल ये है कि जाच क्या होगी और किस पर कारवाई होगी